Again you have to believe, बिना विश्वास के तो बस ये खाली सफेद पत्थर है, कुछ नहीं कर पाएगा। तो विश्वास रखिए, अच्छे से जैसा बता रही हूँ वैसे ट्राई कीजिए और आप खुद आके लिखेंगे कि भाई वाह, हमें पता ही नहीं था। आप पता है ना, ट्राई कीजिएगा। क्या आप सभी इस चमकीले पत्थर का नाम जानते हैं? साइंटिफिकली इसे पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट कहा जाता है। पैराबेंस एंड सल्फेट वाला सल्फेट? जी बिल्कुल नहीं, ये वो वाला सल्फेट नहीं है। ये वो वाला सल्फेट है जो दादाजी को आपने आफ्टर शेव लोशन गिफ्ट किया था ना, बस उसके बाद कहीं गायब हो गया। लेकिन आज मैं इसको वापस से आपके घर में स्थापित करने के लिए आई हूँ। अगर आप इसकी कीमत जान जाएंगे ना, आई I mean mean, वैसे तो पांच रुपए का है, पर वो वाली कीमत नहीं, इसकी वैल्यू जान जाएंगे ना, तो बस आप बोलेंगे आज ही हम इसे घर वापस लेकर आ रहे हैं। जरूर लाइएगा, क्योंकि आज मैं आपको दस रीजन देने वाली हूँ कि क्यों ये वापस आपके घर में आना चाहिए और आपके लिए बेहतरीन रिजल्ट्स किस प्रकार से देता है। हर चीज दिखाने वाली हूँ, बताने वाली हूँ। समझने वालों का इस वीडियो पर बहुत बहुत स्वागत है। आइए जानते हैं क्या क्या मैजिकल चीजें ये कर सकता है। Hello to my wonderful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ मेरा परिवार खुश है, स्वस्थ है, अपना ख्याल रख रहा है और बहुत पॉजिटिव है। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं या ये मानते हैं कि हम डीआईवाई वाले पर्सन नहीं हैं, तो एक बार चैनल को SUBSCRIBE करके देखिए। लाल बटन दबाना है, दैट्स इट. बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो नोटिफिकेशन मिल जाएंगे और फिर देखिएगा, कह नहीं पाएंगे कि हम डीआईवाई पर्सन नहीं है, क्योंकि यहाँ की कमाल की ऑडियंस और उनके कमाल के रिजल्ट्स आपको विवश कर देंगे कि आप भी इसको ट्राई करें। जी हाँ, आज के वीडियो में मैं आप सभी के साथ बात करने के लिए आई हूँ इस नमक जैसे ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल लाइक मटेरियल जो कि कुकिंग और मेडिसिनल पर्पसेस के लिए यूज किया जाता है, जिसको हम Alum कहते हैं, fitkari कहते हैं, स्फटिका भस्म कहते हैं और मराठी भाषा में इसे तुरटी कहा जाता है। मुझे लास्ट वीडियो में इसके बारे में पता चला था कि इसे आप क्या संबोधित करते हैं। इन दो वीडियोस के मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ कि skin के लिए क्या मैजिक कर सकता है। आप भी इनको जाकर अवश्य चेकआउट कीजिए अगर आप skin रिलेटेड इसका benefit देखना चाहते हैं। अगर मैं आपको बताऊं कि ये क्या-क्या बेनिफिट्स आपके लिए रखता है, तो आज के बाद आप इसका इस्तेमाल इतनी सारी चीज़ों के लिए करने वाले हैं कि आप बस खुश हो जाएंगे। हमें भी नीचे लिखकर अवश्य बताइएगा कि आप किन-किन चीज़ों के लिए इसका इस्तेमाल करने वाले हैं और अपनी दिनचर्या में इसे ऐड कर रहे हैं। तो सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक इस क्रिस्टल का है कि ये एंटीबैक्टीरियल होता है, यानी कि अगर आपको चोट लगी है, आपको डैंड्रफ हो रखा है, आपको किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो रखा है आपके स्कैल्प में, आपके शरीर में कहीं पर भी, तो आप इस पत्थर का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही आसान है इसको यूज करना, सिर्फ पानी में डिप करना है और जहां भी आपको चोट लगी है वहां पर आप इसको रगड़ सकते हैं। जी हाँ, डायरेक्टली चोट पर रगड़ सकते हैं और जब आप इसको रगड़ेंगे तो कुछ पिघलेगा नहीं, कुछ दिखेगा नहीं आपको लगता हुआ। जस्ट आप एक मिनट तक इसको अच्छे से रब करेंगे और साइड रख देंगे और जब ये सूखेगा तो आपको दिखेगा कि ये नमक की तरह से एक डिपोजिशन हो चुका है।
बस इसने अपना काम कर दिया है। अगर आपको इमीडिएट चोट लगी है, ब्लड निकल रहा है, तो ये क्लॉटिंग में हेल्प करता है, किसी भी बैक्टीरिया को ग्रो नहीं होने देता है, कोई इन्फेक्शन हो रखा है तो उससे लड़ता है, उसको किल करता है और उस जगह को एकदम से नॉर्मलाइज कर देता है। तो इफ एट ऑल आप अपने घर में एक अच्छा सा फर्स्ट एड किट बनाकर रखते हैं तो उसी जगह पर आप इस तुरटी को एक बॉक्स में रख सकते हैं ताकि जब भी आपको ज़रूरत हो आप इसको इस्तेमाल में लेकर आ सकते हैं। Usage number two is for purification of water. Alum यानी कि fitkari, अगर आप इसका एक पिंच भर एक बॉटल पानी में डाल दें तो ये जो पानी है इसको प्योरीफाई, इसको साफ करने की क्षमता रखता है। अगर आपके पास सॉलिड फॉर्म में है जैसा कि ये पत्थर है तो इसका एक टुकड़ा आप पानी में डाल सकते हैं और आपका पानी प्योरीफाई हो जाता है। जी हाँ, ये क्लोरीन से कहीं ज़्यादा अच्छा और बेहतर विकल्प है। 2016 में किसी ने गणेश जी बनाए थे छोटे से alum के, ताकि गणेश चतुर्थी पे जो मूर्तियाँ बनती हैं वो जब पानी में रिलीज की जाएं तो वो पानी को प्योरीफाई कर सके। कितना खूबसूरत विचार है। आई होप हमें भी ऐसे ऐसे थॉट्स आए। तो प्लीज़ मेक श्योर कि अगर आप इसका सेवन, क्योंकि ये सेवन करना ही हुआ पानी को प्योरीफाई करना, तो प्लीज़ इसकी मात्रा का आपको ध्यान रखना है। Usage number three for lightening and brightening your skin. अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा डलनेस रहती है, बहुत ज़्यादा ऑयल आता है, बहुत ज़्यादा ब्रेकआउट्स रहते हैं, तो आप बहुत ही थोड़ा सा fitkari का पाउडर और इसको गुलाब जल में मिला के अपने चेहरे पर लगा सकते हैं एंड आप देखेंगे कि आपके चेहरे पर जो भी डार्क स्पॉट्स हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, वो धीरे धीरे लाइटन हो रही हैं। जी हाँ, ये आपकी स्किन को रेक्टिफाई, करेक्ट करने की क्षमता रखता है। अगर आपके चेहरे पर कोई प्रॉब्लम है तो उसको एड्रेस कर सकता है। तो आप इसको डेफिनेटली इस तरीके से ट्राई कर सकते हैं। ये आपको गोरा नहीं करता है, लेकिन आपके चेहरे पर जो परेशानियां हैं उनको हटा के आपके चेहरे को क्लियर करने में हेल्प करता है। लेकिन कंडीशंस अप्लाई, ये बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेटिंग है। अल्टीमेटली एक सॉल्ट है जो कि आपकी स्किन को डिहाइड्रेट कर सकता है, इसीलिए आप लोगों को मॉइस्चराइज ज़रूर करना है जब भी आप इसका इस्तेमाल करें। Usage number four for your oral health. अगर आपके मुंह से स्मेल आती है या आपके दांत हल्के से you know discoloured हैं, ब्राउन हैं, येलो हैं, जैसे भी हैं, अगर आपके गम्स में से खून आता है, अगर आपका गला ख़राब रहता है, सोर थ्रोट रहता है, तो इन सभी परेशानियों के लिए आप तुरटी यानी कि इसी alum पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। गुनगुने पानी में आप पिंच ऑफ इस सॉल्ट को ले सकते हैं अच्छे से घोल के, और उसके बाद इसको रिंस कर सकते हैं प्रॉपरली, इससे गार्गल्स कर सकते हैं, गरारे कर सकते हैं, और आप देखेंगे कि डिसिप्लिन वे में एवरी सिंगल डे अगर आप इसको करते हैं खाना खाने के बाद, तो आपके चेहरे, आपके बकल कैविटी में, आपके माउथ में कोई परेशानी नहीं रहेगी, आपके दांत वाइट हो जाएंगे, आपके मुंह से कोई स्मेल नहीं आएगी और आपके जो गम्स हैं वो हेल्दी हो जाएंगे।
So it's a very cheap way, बहुत ही आसान तरीका है आपकी ओरल हेल्थ को अच्छा रखने का। Usage number five is for फटी एड़ियां। जी हाँ, ये आपकी फटी हुई एड़ियों को बहुत आसानी से फिक्स कर सकता है। आप चाहें तो एक फुट सोक अपने लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। गुनगुने पानी में आप इसी तुरटी के नमक को अच्छे से डाल लीजिए, जेनरसली डालिए और इसमें पानी अपनी जो एड़ियां हैं इसको सोक करके रखिए। ये तो हो गया फुट सोक। हम नहीं कर सकते, टाइम ही नहीं है, तो आप इसी पत्थर को गीला कीजिए और सोने से पहले अपनी एड़ियों में रगड़ लीजिए अच्छे से, जहां जहां भी क्रैक्स वगैरह हैं अच्छे से रगड़िए। एक दिन में मैजिक नहीं दिखेगा, रेगुलरली कुछ समय के लिए इस्तेमाल करना पड़ेगा और कुछ समय पश्चात आप देखेंगे कि आपके जो एड़ियां हैं वो कमाल की हो गई हैं। वो जो एक्सपेंसिव सी क्रीम्स आप ले रहे थे अपनी एड़ियों के लिए, किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है, आपकी एड़ियां बिल्कुल सुंदर हो जाएंगी। Usage number six is going to be reducing inflammation. अब अगर आपके चेहरे पर, आपके हाथों पर, आपके पैरों में, आपके बालों में कहीं पर भी हल्का सा भी इन्फ्लेमेशन है, यानी कि आपकी स्किन अपने आप को प्रोटेक्ट करने के पर्पस से ब्रेकआउट्स दे रही है, या फिर आपके हाथों में कहीं भी you know swelling आ गई है, कुछ भी ऐसी समस्या जो जेन्युइनली किसी चीज से नहीं हुई है पर हो रखी है, तो उसको रिड्यूस कर सकते हैं आप इसी alum से। इसको अगेन आपको गीला करना है, सूखे में यूज नहीं हो सकता है, और आपको उस जगह पर अच्छे से इसको रगड़ना है ताकि जो भी आपको एलर्जी हो रखी है, जो भी परेशानी हो रखी है, वो सबसाइड की जा सके। तो इस्तेमाल में लाने का तरीका नंबर सात, जो कि मैं स्वयं अपने लिए इस्तेमाल कर चुकी हूँ और बहुत अच्छे रिजल्ट्स पा चुकी हूँ, इसीलिए आपके साथ शेयर कर रही हूँ। एंड that is, ये एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टीज रखता है, ये एंटी प्रेसिपिटेंट प्रॉपर्टीज रखता है और एंटी बॉडी ओडर प्रॉपर्टीज रखता है। कहने का तात्पर्य ये है कि अगर आप वैक्सिंग करते हैं, आप शेविंग करते हैं, goes for men and women दोनों के लिए है कि अगर आप वैक्सिंग या शेविंग करते हैं उसके बाद आप इसको अपनी त्वचा पर लगा सकते हैं, गजब के रिजल्ट्स। अगर आप रोल ऑन्स इस्तेमाल करते हैं तो ये ऐसा सब्सटीट्यूट मुझे मिला है विच इज मैजिकल. मैंने लाइफ टाइम निविया का रोल ऑन यूज किया है और मैं काफी खुश थी इसको यूज करके। फिर मैंने अभी रिसेंटली डव का रोल ऑन भी ऑर्डर किया था, जिस, जिसको मैं पूरा नहीं कर पाई because I don't want to say anything. तो ये मैंने इनको इनके साथ पैरेलली ट्राई किया, यही फिटकरी का पत्थर, और यकीन मानिए मैंने रोल ऑन्स ऑर्डर करने बंद कर दिए हैं बिकॉज ये वो काम कर रहे हैं। अगर आपको बहुत पसीना आता है तो रेगुलेट हो जाएगा, अगर बहुत ज़्यादा बॉडी ओडर की परेशानी है तो वो बिल्कुल नहीं होगी। हाँ, खुशबू आपसे नहीं आएगी फॉर श्योर, ये खुशबू का काम नहीं कर सकता है, बट डेफिनेटली ये आपको एंटी प्रेसिपिटेंट और एक बॉडी ओडर जो नहीं आए उसका काम बहुत अच्छा कर रहा है। तो आप इसको अपने लिए डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं, वैक्सिंग के बाद भी, शेविंग के बाद भी और एज अ रोल ऑन भी। यूजेज नंबर आठ इज गोइंग टू बी कि आप इसको अपने अनवांटेड फेशियल हेयर को रिमूव करने के लिए इस्तेमाल में ला सकते हैं। देखिए, जब भी आप इसको गीला करके कहीं भी रब करेंगे तो आपको वहां पर हल्का हल्का पाउडर सा दिखेगा जो कि हल्का फ्रिक्शन देता है और बहुत ही माइन्यूट फ्रिक्शन देता है। ऐसा भी नहीं है कि आपको रगड़ लग जाएगी, हाँ ज़्यादा प्रेशर मत लगाना, बस ये है, बस टच करके हल्का हल्का घुमाना है, दैट्स इट. और आप देखेंगे अगर आप इसको अपने फेस पर इस्तेमाल करते हैं, जहां भी आपको अनवांटेड हेयर है, इसमें आपको डेफिनेटली रिडक्शन दिखेगी, क्योंकि यहाँ फ्रिक्शन भी हो रहा है और बहुत ही डिहाइड्रेटिंग एजेंट आप यूज कर रहे हो। तो थोड़ा सा आप थोड़ा खुद ही कैलकुलेट करो, आपको समझ में आएगा कि अनवांटेड हेयर को रिमूव करने में ऑब्वियसली इमीडिएट रिजल्ट नहीं मिलेगा और ना ही एक महीने में मिलेगा, थोड़ा लंबा आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा, लेकिन आपके वो जो अनवांटेड हेयर है उनकी ग्रोथ ट्रिमेंडसली कम की जा सकती है। तो एज अ रेमेडी यूज करेंगे तो डेफिनेटली रिडक्शन दिखेगा। हाँ, once in a while use कर रहे हैं तो फिर ये आपके लिए नहीं है। यूजेज नंबर 9 बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आपकी स्किन की समस्याओं को एड्रेस करता है। अगर आपको ब्लैक हेड्स की परेशानी है, अगर आपकी बहुत ज्यादा ऑयली स्किन है, अगर आपके चेहरे पर डार्क सर्कल्स हैं, अगर आपको एक्नेज बहुत ज्यादा रहते हैं, अगर आपके चेहरे पर कोई भी डार्क स्पॉट्स है जैसे मैं बता चुकी हूं, तो आप इसी fitkari ke पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको इसी पत्थर को कूट लीजिए, अच्छे से छान लीजिए और ये आपका fitkari का पाउडर बनके रेडी हो गया है। एक पत्थर रखिए, एक पाउडर रखिए, किसी भी तरह से इस्तेमाल कीजिए। और इसी पाउडर में आप गुलाब जल मिला के अगर आंखों के नीचे लगाते हैं, ज्यादा देर के लिए नहीं है क्योंकि डिहाइड्रेटिंग है आपको पता है, तो आंखों के नीचे लगाते हैं तो आपके डार्क सर्कल्स को एड्रेस करता है। ऑयली स्किन जहां पे आपके बहुत ज्यादा ऑयल आता है वहां पे लगाते हैं तो ऑयल रेगुलेट होता है। जहां पर आपको एक्ने हो रखे हैं, जी हाँ एक्टिव एक्ने पर भी आप इसको लगा सकते हैं, उस परेशानी को भी ये एड्रेस करता है। भाई एंटीबैक्टीरियल है, मैंने बताया आपको। तो इन सभी समस्याओं के लिए यानी कि आपके ब्यूटी रिजीम में ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। Again you have to believe, बिना विश्वास के तो बस ये खाली सफेद पत्थर है, कुछ नहीं कर पाएगा। तो विश्वास रखिए, अच्छे से जैसा बता रही हूँ वैसे ट्राई कीजिए और आप खुद आके लिखेंगे कि भाई वाह हमें पता ही नहीं था। आप पता है ना, ट्राई कीजिएगा। So last for the video but definitely not the least is skin tightening. अगर आपकी स्किन सैगी हो रखी है, हल्का सा आपको लग रहा है कि डलनेस है, स्किन लटक रही है, वो वो टाइटनिंग नहीं है, तो स्किन टाइटनिंग के लिए आप इसी चीज का इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे से मुंह धो लेने के बाद आप इसी पत्थर को हल्का हल्का अपने पूरे चेहरे पर you know लगा सकते हैं, ज्यादा देर के लिए नहीं, जस्ट एक एक बार पूरे चेहरे पर लगाकर साइड रख दीजिए। जैसे ही ये सूखेगा आपको लगेगा आपकी स्किन इतनी टाइट हो गई है, लेकिन ये डिहाइड्रेशन की वजह से है। इसीलिए जब आप अपने चेहरे पर अच्छे से लगा लें, वो टाइटनिंग फील आ गई, अच्छे से वाटर स्प्लैश कीजिए और इसके बाद मॉइस्चराइज कीजिए। यकीन मानिए मॉइस्चराइजेशन से जो डिहाइड्रेट इसने किया है वो एड्रेस होता है, लेकिन जो खिंचाव आपको अपनी स्किन पर महसूस होगा वो बहुत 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 अमेजिंग होता है। लेकिन अति किसी चीज की भी नहीं करनी है। रोज एक बार मॉर्निंग आवर्स में कर लीजिए, sufficient to discipline your skin, इससे ज्यादा आपको नहीं करना है। तो आशा करती हूँ कि आप सभी को कुछ ना कुछ you know useful मिला होगा इन 10 पॉइंट्स में। आप अपने लिए क्या-क्या ट्राई करने वाले हैं नीचे लिखकर मुझे अवश्य बताइएगा।
आपको इसके और क्या-क्या यूजेस पता हैं वो भी नीचे अवश्य लिखिएगा। इस वीडियो को और ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव बनाइए, पूरे परिवार को इससे benefit होगा, जो भी इसको, इस वीडियो पर आएगा उनको benefit होगा। It would be a beautiful useful video for everybody. तो आशा करती हूँ आपको ये प्रस्तुति पसंद आई है। अगर पसंद आई है तो give it a thumbs up. नए हैं तो आप देख चुके हैं क्या-क्या मैजिक यहाँ होता है, तो SUBSCRIBE किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मैं अपनी अगली वीडियो में आप सभी से मिलती हूँ something magical for your hair, skin and health. Till then, take really good care of yourself and know for sure you are amazing, you are beautiful, you are everything. Take care.
I forgot to mention mosquito bites. Mosquito bites के लिए ये कमाल कर सकता है। अगर किसी ने मस्कीटो ने काटा है, ऑल the best.